हमने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा था Educational Psychology कि शिक्षा मनोविज्ञान होती क्या है। अब इसके बाद हमारा जो टॉपिक है, कुछ बच्चों ने मुझे बोला था कि मैम Development के बारे में बताइए कि विकास होता क्या है। तो आज मैंने वही वीडियो बनाया है कि, और ये हमारा टॉपिक भी है और ये जो पेडागॉजी है तो आपके संविदा में भी काम आ सकता है, तो प्लीज़ इसको ध्यान से देखिए और सुनिए। तो जो हमारा टॉपिक है ग्रोथ एंड Development, कि बच्चे का अभिवृद्धि और विकास कैसे किया जा सकता है, तो आज हम इसको पढ़ते हैं। तो हमारे टॉपिक देखिए क्या क्या चीज़ें हैं। पहला टॉपिक है हमारा ग्रोथ एंड Development, अभिवृद्धि और विकास क्या है। सेकंड टॉपिक है comparison between growth and Development. Third है हमारा स्टेज ऑफ Development, तो विकास की कितनी अवस्थाएँ होती हैं, जिसमें से विकास की तो सात अवस्थाएँ होती हैं, लेकिन हम तीन अवस्थाओं के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। तो फर्स्ट अवस्था होती है Development during infancy, that means हो जाएगा शैशव अवस्था की आ, क्या विषय, शैशव अवस्था में बालक का कैसा विकास होता है। सेकंड होता है हमारा Development during Childhood, बाल्यावस्था में आ, कैसे विकास किया जा सकता है। और फिर थर्ड है हमारा Development during adolescence, मतलब किशोर अवस्था में बालक का विकास कैसे किया जा सकता है। तो आज हम पढ़ते हैं, सबसे फर्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा ग्रोथ एंड Development। तो ग्रोथ होता क्या है? सभी व्यक्तियों में लंबाई, भार, वजन, आकार, इन सभी चीज़ों में वृद्धि होती है, उसे हम क्या कहते हैं? ग्रोथ कहते हैं। और Development होता है कि सीक्वेंस से एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाना ही हमारा कहलाता है Development। जब मानव का जन्म होता है तो वह एक अवस्था से लेकर दूसरी अवस्था, मतलब जैसे कि मानव विकास की सात अवस्थाएं होती हैं, तो वह सीक्वेंस से ही एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाएगा तो उसे हम कहेंगे विकास कहते हैं। तो ये तो हो गया हमारा ग्रोथ एंड Development। अब हम देखते हैं comparison between growth and Development, अभिवृद्धि और विकास में क्या अंतर है। तो पहला टॉपिक है हमारा कि अभिवृद्धि जीवन पर्यंत नहीं होती, वो एक समय के बाद रुक जाती है, लेकिन जो हमारा विकास रहता है वो जीवन पर्यंत तक चलता रहता है। अभिवृद्धि में व्यक्तिगत भेद नहीं हो, व्यक्तिगत भेद होते हैं, लेकिन जो विकास रहता है उनमें समानताएं पाई जाती हैं। थर्ड है, अभिवृद्धि का संबंध शारीरिक और मानसिक परिपक्वता से होता है। इसका मतलब होगा कि जो भी अभिवृद्धि है उसका संबंध हमारे फिजिकल एंड मेंटल, फिजिकल मतलब हो जाएगा हमारे आँख, नाक, कान, हाथ, पैर, ये सारी चीज़ों में वृद्धि होना, और मानसिक मतलब सोचना, समझना, निर्णय लेना, इनमें मैच्योरिटी होने लगती है। लेकिन विकास का संबंध कैसा रहेगा, हमारे इन्वायरमेंट से रहता है कि हमारा इन्वायरमेंट कैसा है, बच्चा उसी के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अभिवृद्धि में होने वाले परिवर्तनों को हम माप सकते हैं, जैसे भार, आकार, वजन को हम माप सकते हैं, लेकिन विकास में होने वाले परिवर्तनों को हम माप नहीं सकते।
फिर है नेक्स्ट हमारा अभिवृद्धि एक एकांकी प्रक्रिया है, लेकिन विकास एक बहुआयामी प्रक्रिया होती है। अभिवृद्धि में बालकों की बुद्धि एक समान नहीं होती है, उनका आईक्यू एक जैसा नहीं होता है, सारे बालक कैसे होते हैं, अलग-अलग होते हैं, लेकिन विकास की दर में समानताएं पाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट है, अभिवृद्धि में कोई निश्चित क्रम नहीं होता है, अभिवृद्धि कोई, अभिवृद्धि में कोई सीक्वेंस नहीं होती है, लेकिन विकास कैसा होता है, एक निश्चित क्रम में होता है। जो हमारा विकास होगा, जिसमें हमारा ग्रो मतलब डेवलपमेंट होगा, तो वह एक निश्चित क्रम से ही शुरू होता है। फिर हम नेक्स्ट देख लेते हैं कि स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, विकास की अवस्थाएं। तो विकास की अवस्थाएं सात होती हैं, भारत के अनुसार होती हैं। भारत के अनुसार इन्होंने मानव विकास की सात अवस्थाओं को बताया है। तो सबसे पहले हमारी जो अवस्था होती है गर्भावस्था। तो गर्भावस्था किसे कहते हैं, गर्भ से लेकर जन्म तक, जो गर्भ से लेकर जन्म तक चलेगी उसे हम कहेंगे गर्भावस्था। सेकंड होता है शैशवावस्था। तो जन्म से लेकर पाँच वर्ष तक की जो भी अवस्थाएं होती हैं वो हमारी आती है शैशवावस्था। थर्ड है बाल्यावस्था, तो यह अवस्था चलती है हमारी पाँच से बारह वर्ष तक। फोर्थ है किशोरावस्था, यह चलेगी बारह या तेरह से अठारह वर्ष तक। फिर फिफ्थ है हमारी युवावस्था, जो चलेगी हमारी अठारह से पच्चीस, पच्चीस वर्ष तक। फिर नेक्स्ट है हमारा प्रौढ़ावस्था, तो प्रौढ़ावस्था रहेगी हमारी पच्चीस से पचपन वर्ष तक। और लास्ट सातवीं जो अवस्था रहेगी वो चलेगी हमारी वृद्धावस्था, पचपन से मृत्यु तक। तो जो विकास का क्रम होता है वो किसी व्यक्ति का विकास कैसे होगा कि किसी व्यक्ति के जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत तक चलने की प्रक्रिया को ही हम विकास कहते हैं। तो ये तो हो गई विकास की अवस्थाएं, जिसमें मैंने बताया था कि तीन अवस्थाओं के बारे में हम डिस्क्राइब किए हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहला अब हम देख लेते हैं इन्फेंसी, शैशवावस्था क्या होती है इसको देखते हैं। शैशवावस्था जीवन की एक महत्वपूर्ण अवस्था होती है। मतलब सब जब बच्चे का जन्म होगा, चाइल्डहुड में, इन्फेंसी में रहेगा, तो वह सबसे इम्पॉर्टेंट अवस्था कही जाती है। तो शिशु के जन्म से लेकर पाँच वर्ष तक की अवस्था को ही हम शैशवावस्था कहते हैं। फिर गुड के अनुसार है, कुछ परिभाषाएं दी गई हैं कुछ राइटरों के अनुसार। तो व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है। सेकंड दिया है वैलेंटाइन ने कि सीखने का आदर्श काल ही शैशवावस्था कहलाता है। इस अवस्था में बच्चा क्या करता है, सीखता है, नई नई चीज़ों को सीखता है, जिसे इसे वैलेंटाइन ने सीखने का आदर्श काल कहा। नेक्स्ट है हमारा शैशवावस्था में शारीरिक विकास किस तरीके से होता है, तो फिजिकल डेवलपमेंट ड्यूरिंग इन्फेंसी। सबसे पहला दिया है आकार, दूसरा है हमारा भार, तीसरा दिया हुआ है दांत और चौथा है सिर एवं मस्तिष्क। तो फर्स्ट में हमारा है जन्म के समय शिशु की लंबाई बीस इंच होती है तथा जब शिशु छः साल का हो जाता है तो उसकी लंबाई जो आकार रहता है वो चालीस या चौवालीस इंच की हो जाती है। अब भार में आ जाएगा कि जन्म के समय बालक और बालिकाओं, बालक बालिकाओं का भार अधिक, अधिक होता है लेकिन शिशु का भार जो रहता है वो सिक्स छः से छः से आठ पाउंड तक होता है। अब आता है हमारा दांत। तो जन्म के समय क्या होता है कि शिशु के तो कोई दांत ही नहीं रहते हैं। जब वो सातवें या आठवें माह में होता है, जब ये सातवें या आठवें माह में रहता है तो शिशु के अस्थायी दांत निकलते हैं, जिन्हें हम कभी-कभी दूध के दांत भी कह सकते हैं। लेकिन एक साल का जब बच्चा हो जाता है तो उसके दांतों की संख्या टोटल आठ हो जाती है। जब बच्चा चार साल का होता है तो उसके सारे दूध के दांत निकलने लगते हैं, मतलब गिरने लगते हैं। और जब बच्चा पाँच पाँच साल का हो जाता है तो उसके स्थायी दांत आ जाते हैं। फिर आता है हमारा सिर एवं मस्तिष्क। तो सिर एवं मस्तिष्क में सबसे ज़्यादा बड़ा होता है, हमारे पूरे बॉडी पार्ट में सिर बड़ा होता है, जिसमें सिर का जो भार बताया गया है वो चौदह सौ ग्राम भार बताया गया है। इसमें एक शिशु का जो सिर का जो वजन या भार होता है वो चौदह सौ ग्राम होता है। फिर नेक्स्ट है हमारा शैशव अवस्था की विशेषताएं। तो सबसे पहला है कि शारीरिक और मानसिक विकास, फिजिकल एंड मेंटल ग्रोथ। तो शैशव अवस्था में सबसे ज़्यादा बच्चों का शारीरिक विकास, मतलब जैसे आँख, नाक, कान, हाथ, पैर, इन सब चीज़ों का विकास होने लगता है। मानसिक विकास, उसकी बुद्धियों का विकास होने लगता है। धीरे धीरे उसमें सोचने समझने की कल्पनाएं ग्रोथ करने लगती हैं। सेकंड है सीखने में तीव्रता, मतलब बच्चा बहुत जल्दी कुछ भी चीज़ों को सीखने के लिए एक्टिव होता है। थर्ड है कल्पना करना, वो निर्जीव से सजीव वस्तुओं की इमेजेस करने लगता है। वो जो मतलब निर्जीव वस्तुएं रहती हैं उनके बारे में सोचने लगता है, कल्पना करने लगता है। दोहराने की प्रवृत्ति, बार बार किसी भी चीज़ को दोहराने के लिए प्रैक्टिस करता है, एक ही शब्द को बार बार बोलता है। दूसरे पर निर्भर, वो सबसे ज़्यादा अपने पेरेंट्स पर निर्भर रहता है, क्योंकि जब बच्चा छोटा रहता है तो उसे भोजन खिलाना, नहलाना, ये सारी चीज़ें उसके मम्मी पापा ही करते हैं, तो वह इस प्रकार डिपेंडेंट ऑन दूसरों पर डिपेंड रहता है। छठवां आता है हमारा अनुकरण के द्वारा सीखना। तो बच्चा सबसे ज़्यादा किसके माध्यम से सीख सकता है? सुनकर सीखता है। लेकिन आजकल के जो बच्चे होते हैं वो सबसे ज़्यादा मोबाइल के थ्रू ही सुनते हैं और जो भी चीज़ भी सीख लेते हैं तो वो सबसे ज़्यादा मोबाइल का ही यूज़ किया जाता है। तो अनुकरण के माध्यम से ही बच्चा सीख रहा है। नैतिक भावना, तो नैतिक भावनाएं जब बच्चा शैशव अवस्था का रहता है तो उसमें मोरल डेवलपमेंट बिल्कुल भी नहीं रहता है कि क्या सही है क्या गलत है, उसको सही गलत का नॉलेज बिल्कुल भी नहीं रहता है कि हमें किसी के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए कैसा नहीं करना चाहिए। तो मोरल डेवलपमेंट पॉजिटिव और नेगेटिव दो रूपों में हो सकता है। आठवां आता है हमारा दूसरों के प्रति रुचि, दूसरी वस्तुओं के प्रति बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाने लगता है। बच्चे स्वयं के स्वयं की चीज़ों पर इंटरेस्ट नहीं होते, लेकिन दूसरी वस्तुओं के प्रति सबसे अधिक रुचि दिखाते हैं। फिर आता है हमारा नेक्स्ट बाल्यावस्था, डेवलपमेंट ड्यूरिंग चाइल्डहुड। तो शैशव अवस्था के तुरंत बाद जो अवस्थाएं आरंभ होती हैं उन्हें हम बाल्यावस्था कहते हैं। ये सबसे ज़्यादा निर्माणकारी अवस्था होती है। यह अवस्था हमारी चलती है, जो बाल्यावस्था रहती है वो छः से बारह वर्ष तक चलती है। कुछ इसके करेक्टर्स हैं। पहला है मानसिक योग्यता, तो इसमें भी धीरे धीरे मानसिक योग्यताओं का विकास होने लगता है। अब जब बच्चा छोटा रहेगा तो छोटे में ही उसमें सोचना, समझना, कल्पना करना, तो धीरे धीरे उनकी मानसिक योग्यताओं का उन्हें नॉलेज होने लगता है। जिज्ञासा, सबसे ज़्यादा जानने की इच्छा रखता है बच्चा कि कौन सी चीज़ क्या है, कैसे करना है, तो उनमें जिज्ञासाएँ उत्पन्न होने लगती हैं। फिर आता है हमारा आत्मनिर्भरता की भावना, वो स्वयं पर निर्भर होने लगते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा अब छः से बारह साल तक का हो चुका है तो वह सेल्फ डिपेंडेंट होने लगा है, स्वयं पर निर्भर होने लगता है, वो किसी और पर निर्भर नहीं होता है। संवेगों पर नियंत्रण करना सीख जाता है, जैसे गुस्सा, क्रोध, ये सारी चीज़ों पर वो धीरे धीरे कंट्रोलिंग करना सीखने लगता है। फिर आता है हमारा सामाजिक गुणों का विकास। तो सामाजिक गुणों का विकास करने लगता है, समाज में कैसे रहना है, कैसा हमारा समाज है, कैसा हमारा धर्म है, इन सब चीज़ों को वो सीखने लगता है। फिर है भ्रमण प्रवृत्ति। तो सबसे ज़्यादा बच्चे Childhood में घूमने की प्रवृत्ति उनमें सबसे ज़्यादा रहती है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बाल्यावस्था में शारीरिक विकास। तो जैसे हमने शैशवावस्था में शारीरिक विकास देखा था कि कैसे होता है धीरे धीरे, उसी प्रकार से बाल्यावस्था में शारीरिक विकास किस तरीके से किया जाता है। पहला है लंबाई। तो लंबाई में क्या आ जाएगा कि बच्चे की जो लंबाई रहती है बढ़ने लगती है, उसका भार बढ़ने लगता है, फिर मस्तिष्क एवं सिर में ग्रोथ होने लगता है, मांसपेशियाँ मजबूत होने लगती हैं और धड़ का विकास होने लगता है, मानव का टीथ सारे दांत आने लगते हैं उसके, हृदय की गति, हृदय की गति भी स्पीडी से बढ़ने लगती हैं। बाल अठारह वर्ष का जब बच्चा हो जाता है तब उसमें हृदय प्रति मिनट 85 बार धड़कता है। फिर नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है किशोर अवस्था। किशोर अवस्था Development ड्यूरिंग एडोलेसेंस। किशोर अवस्था को मानव जीवन का सबसे कठिन काल कहा जाता है। यह अवस्था एक टीन एज अवस्था कहलाती है, जो कि हमारी 12 से 13 या 18 वर्ष तक चलती है। किशोर अवस्था को हम एडोलेसेंस कहते हैं, जिसका अर्थ होता है परिपक्वता की ओर आगे बढ़ना, मतलब टू ग्रोथ टू मैच्योरिटी। मतलब बच्चा क्या करता है, परिपक्वता की ओर आगे बढ़ता है। स्टैनी हॉल कहते हैं कि किशोर अवस्था बहुत ही तूफान एवं संघर्ष की अवस्था होती है। किशोर अवस्था में बालक बालिकाएं बहुत जिद्दी होते हैं, वो किसी की बात बिल्कुल नहीं समझते हैं, जिसे हम टीन एज कहते हैं। फिर आता है हमारा नेक्स्ट किशोर अवस्था में शारीरिक विकास। जैसे हमने शैशव अवस्था में शारीरिक विकास पढ़ा कि बच्चों का कैसे किया जाता है, बाल्यावस्था में भी पढ़ लिया कि धीरे धीरे किस प्रकार से शारीरिक विकास होता है, और जब लास्ट में आता है हमारा किशोर अवस्था, तो किशोर अवस्था में भी यही सारे पॉइंट आ जाएंगे हमारे कि भार, ऊंचाई, सिर एवं मस्तिष्क, हड्डियाँ, दांत। तो भार उनका धीरे धीरे एक एज के अनुसार बढ़ने बढ़, बढ़ने लगता है। हाइट ग्रोथ रुक जाती है एक टाइम के बाद, हार्मोन्स चेंजेस होने लगते हैं इनमें, क्योंकि सिर एवं मस्तिष्क का जो वजन रहता है उसमें भी चेंजेस आने लगते हैं। तो सिर एवं मस्तिष्क का जो भार रहता है वो आ जाता है 1200 से 1400 ग्राम के बीच में आ जाता है। फिर आता है हड्डियाँ। तो किशोर अवस्था में बालक बालिकाओं की जो हड्डियाँ रहती हैं वो मजबूत होने लगती हैं, जो छोटी-छोटी जो हड्डियाँ रहती हैं वो आपस में जुड़ के स्थायी हो जाती हैं।
फिर आता है हमारा दांत। तो किशोर अवस्था के आरंभ में ही दांत स्थायी हो जाते हैं। सिर्फ बाल अवस्था तक ही बच्चों के जो दांत रहते हैं वो टूट के गिरने लगते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा किशोर अवस्था की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एडोलेसेंस। फर्स्ट है शारीरिक विकास, मानसिक विकास कैसे कैसे किया जा सकता है। तो फिजिकल डेवलपमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया कि शारीरिक विकास सारे अंगों का विकास होने लगता है, आंतरिक अंग तथा बाहरी अंगों का विकास होने लगता है। मानसिक विकास, बच्चा सोचना, समझना, निर्णय लेना, तर्क करना आदि के बारे में समझने लगता है। व्यवहारों में इनके चेंजेस आने लगते हैं कि जब बच्चा इतना बड़ा होने लगता है तो उसके व्यवहार में भी परिवर्तन होने लगते हैं कि वो किस तरीके से कैसे किसी से बात करना चाहते हैं, अनुशासन में आ जाते हैं, डिसिप्लिन सीखने लगते हैं। बुद्धि का विकास होने लगता है, रुचियों में परिवर्तन होने लगते हैं। सारे बच्चों की जो रुचियाँ होती हैं वो सब बच्चों की रुचियाँ अलग-अलग होती हैं। कल्पना करना, इमेजेस करने लगते हैं, मन ही मन कल्पना करने लगते हैं, कुछ स्वप्न से देखने लगते हैं कि क्या कल्पना करना है। और समूह को सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता है, इम्पॉर्टेंट टू ग्रुप, वे अपने फ्रेंडों को सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट समझते हैं। आत्मसम्मान की भावना, फीलिंग ऑफ सेल्फ रिस्पेक्ट, स्वयं के बारे में समझने लगते हैं कि हमें दूसरों से कैसे रिस्पेक्ट दे के बात करना चाहिए। धार्मिक भावना, सभी धर्मों के बारे में जानने लगते हैं। और देन लास्ट आता है हमारा व्यवसाय चुनाव की चिंता। तो जब बच्चा किशोर अवस्था तक आता है, जब 18 साल का हो जाता है, तो उसमें एक समझ हो जाती है कि हमें आगे चल के हमें क्या बनना है, क्या करना है, हमें फ्यूचर में किस तरीके से अपने कार्य को आगे बढ़ाना है। तो वह अपने बिजनेस को लेकर बहुत ही चिंतित होने लगता है। तो ये तो हो गए हमारे आज अभिवृद्धि एवं ग्रोथ के टॉपिक क्लियर। तो ये हमारा ख़त्म हो चुका है कि शैशवावस्था में क्या किया जाता है, बाल्यावस्था में और किशोर अवस्था में। तो मैंने आप सभी को समझा दिया है कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं।
तो आप प्लीज़ इस चैनल को मेरे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन पर क्लिक करिए। Thank you.